Hello everyone, I am Shivika और आप देखना शुरू कर चुके हैं Shivika News Buddy, जहां आपको मिलती है हर खबर खास, नो बकवास। आज तारीख है 25 दिसंबर और दिन है रविवार यानी संडे। हिंदू पंचांग के अनुसार पौष माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है। तो आइए सबसे पहले नजर डालते हैं देश और दुनिया की खास खबरों पर। पहली खबर है, भारतीय सेना ने बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने के लिए अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में सीमावर्ती क्षेत्रों में 130 गांवों की पहचान की है। सेना की पूर्वी कमान के commander lieutenant general Rana Pratap Kalita ने शुक्रवार को कहा कि LAC के पास आदर्श गांवों के विकास का उद्देश्य रिवर्स माइग्रेशन सुनिश्चित करना है और लोगों को बेहतर संभावनाओं के लिए क्षेत्र को छोड़कर जाने से रोकना है। कमांडर ने कहा कि सेना ने जिन गांवों को चुना है उन 130 गांवों में से 28 सिक्किम में है, बाकी अरुणाचल प्रदेश में है। अरुणाचल के काहो गांव में योजना का काम शुरू भी हो चुका है। वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC के करीब चीन नागरिक बस्तियों को बढ़ा रहा है। चीन की सीमा से लगे प्रमुख इलाकों में सड़क और दूरसंचार नेटवर्क विकसित करने के लिए काफी काम चल रहा है। केंद्र के अलावा अरुणाचल सरकार भी आदर्श गांव का विकास कर रही है। वहीं अगली खबर देखिए, केंद्रीय कैबिनेट ने शुक्रवार को अहम फैसले लिए। गरीबों को मुफ्त राशन देने की योजना दिसंबर 2023 तक और बढ़ा दी गई है। इस पर करीब 2 लाख करोड़ रुपए खर्च होंगे। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत अभी 81.35 करोड़ लोगों को राशन दिया जा रहा है। साथ ही कैबिनेट ने सैन्य बलों के लिए वन रैंक वन पेंशन में संशोधन को भी मंजूरी दी। हालांकि जिन रक्षा कार्मिकों ने 1 जुलाई 2014 के बाद अपनी इच्छा से सेवानिवृत्ति ली, उन्हें यह लाभ नहीं मिलेगा। अगली खबर है, पंजाब के संगरूर में एक गांव ने नए साल से दुकानों पर तंबाकू युक्त पदार्थों की बिक्री पर रोक लगा दी है। जानकारी के अनुसार संगरूर के ब्लॉक सुनाम के अंतर्गत आते गांव झारों के नौजवान स्पोर्ट्स एंड वेलफेयर क्लब और ग्राम पंचायत ने मिलकर इस फैसले को लागू किया है। इस फैसले के अनुसार गांव 1 जनवरी से गांव की दुकानों पर तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, जर्दा आदि का सामान नहीं बिकेगा। अगर कोई दुकानदार 1 जनवरी के बाद तंबाकू युक्त सामान बेचता हुआ पकड़ा जाता है तो उसे 5000 रुपए जुर्माना लिया जाएगा। इतना ही नहीं, दुकान भी अगले 7 दिनों के लिए बंद कर दी जाएगी। तो दोस्तों, संगरूर के झारो गांव में यह बहुत ही अच्छी पहल की गई है, तो इस बात के लिए एक लाइक तो बनता है। तो आपने इस वीडियो को लाइक कर ही दिया होगा। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्री स्वामी नारायण गुरुकुल राजकोट संस्थान के 75वें अमृत महोत्सव में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित किया। उन्होंने कहा कि श्री स्वामीनारायण गुरुकुल राजकोट की यात्रा के 75 वर्ष ऐसे कालखंड में पूरे हो रहे हैं जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष मना रहा है। उन्होंने कहा कि पिछले 75 वर्षों में गुरुकुल ने छात्रों के मन मस्तिष्क को अच्छे विचारों और मूल्यों से सींचा है ताकि उनका समग्र विकास हो सके। जिस कालखंड में दुनिया के दूसरे देशों की पहचान वहां के राज्यों और राज्य कुलों से होती थी, तब भारत को भारत भूमि के गुरुकुलों से जाना जाता था। गुरुकुल यानी गुरु का कुल, ज्ञान का कुल। अगली खबर है, जम्मू कश्मीर पुलिस ने शनिवार को सेना के साथ मिलकर सर्च ऑपरेशन चलाया। बारामूला में उरी के हथलंगा सेक्टर में भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद किए गए हैं। इनमें 24 मैगजीन और 560 राउंड के साथ 8 AKKS, 74 U24 magazine के साथ 12 पिस्टल, 244 राउंड बुलेट, 14 ग्रेनेड और पाक झंडे की छाप वाले 81 गुब्बारों सहित भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद शामिल है। अगली खबर देखिए, Central Bureau of Investigation CBI ने अब ICICI bank की पूर्व CEO चंदा कोचर को उनके पति दीपक कोचर को 3 दिन की हिरासत में ले लिया है। चंदा और दीपक कोचर को CBI ने एक दिन पहले शुक्रवार को गिरफ्तार किया।
वीडियोकॉन ग्रुप को रेगुलेशन के खिलाफ जाकर दिए गए करोड़ों रुपए के लोन के मामले में ये गिरफ्तारी हुई। जब ये लोन दिए गए थे उस समय चंदा bank में सीईओ और एमडी के पद पर थी। इन लोन्स के एनपीए होने से bank को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ। अगली खबर है, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा शनिवार सुबह Delhi पहुंची। वहां उन्होंने लाल किले से जनता को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि मीडिया केंद्र सरकार के इशारों पर काम कर रहा है। वह चौबीसों घंटे हिंदू मुस्लिम के नाम पर नफरत फैला रहा है, जबकि देश में सच्चाई है नहीं है। मैंने इस यात्रा में पाया कि देश में लोगों के बीच भाईचारा है, सब एक दूसरे को प्यार करते हैं। यह मीडिया की गलती नहीं है, इनके पीछे जो शक्ति है वह इन्हें कंट्रोल कर रही है। यह सब वास्तविक समस्याओं से देश का ध्यान भटकाने के लिए किया जा रहा है। वहीं अगली खबर है, स्पेन की crime thriller web series Money Heist की तरह ही सुरंग खोदकर कानपुर में सोने की चोरी हुई। यह चोरी सचेंडी स्थित SBI bank में हुई। चोरों ने पहले प्लानिंग की, फिर bank के पीछे से 8 फीट सुरंग खोदी और करीब 2 किलो सोना ले गए। यह घटना बुधवार देर रात की है। पुलिस का मानना है कि चोरों ने वारदात के लिए 15 दिन की प्लानिंग की होगी। पुलिस को शक bank के टॉप अधिकारियों पर है। आइए अब जानते हैं बिजनेस सेक्टर से जुड़ी कुछ खास खबरें। पहली खबर है, New Delhi Television Limited NDTV के फाउंडर प्रणय रॉय और राधिका रॉय एनडीटीवी में अपने लगभग सभी शेयर्स अडानी ग्रुप को ट्रांसफर करेंगे। इसके बाद उनके पास केवल 5% हिस्सेदारी बचेगी। शुक्रवार को उन्होंने एक्सचेंज फाइलिंग में इसकी जानकारी दी। इस ट्रांसफर से अडानी ग्रुप की हिस्सेदारी बढ़कर 64.72% हो जाएगी, जो अभी 37.45% है। वहीं अगली खबर देखिए, ऑनलाइन एजुकेशन मुहैया कराने वाली कंपनी बायजूस ने कहा है कि वह कम आय वाले परिवारों या वे परिवार जो उनकी चार्जेस को वहन करने में सक्षम नहीं है, उन्हें अपनी ट्यूशन क्लासेस नहीं बेचेगी। कंपनी के सह संस्थापक प्रवीण प्रकाश ने घोषणा की है कि 25,000 से कम आमदनी वाले परिवारों को अपना कोर्सेस न बेचने या उन्हें कोर्सेज के लिए लोन नहीं उपलब्ध कराने के लिए कंपनी अपने संभावित उपभोक्ताओं के सामर्थ्य की जांच करेगी। आइए अब जानते हैं स्टूडेंट से जुड़ी कुछ खास खबरें। पहली खबर है, राजस्थान लोक सेवा आयोग ने सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती ग्रुप सी की शनिवार 24 दिसंबर को निर्धारित परीक्षा को पेपर लीक के कारण निरस्त कर दिया है। शनिवार को सामान्य विज्ञान का पेपर था। उदयपुर में पेपर लीक की सूचना मिलने के बाद सरकार ने सभी केंद्रों पर पेपर को रद्द करने का फैसला किया। अब सरकार ने मामले की जांच के लिए पुलिस और एसओजी को सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। राज्य में यह इस साल का पेपर लीक का तीसरा बड़ा मामला है, जबकि बीते साल भी कई पेपर लीक हुए थे। अगली खबर देखिए, कर्मचारी चयन आयोग एसएससी ने लोअर डिवीजन क्लर्क, जूनियर सचिवालय सहायक, डाटा एंट्री ऑपरेटर सहित कई पदों को भरने के लिए आवेदन मांगे हैं। इस भर्ती के तहत लगभग 4500 पदों को भरा जाएगा। आवेदन की आखिरी तारीख 4 जनवरी 2022 है। आइए अब जानते हैं खेल जगत से जुड़ी कुछ खास खबरें। पहली खबर है, मीरपुर टेस्ट में बांग्लादेश ने भारत को जीत के लिए 145 रनों का टारगेट दिया है। जवाब में टीम इंडिया ने तीसरे दिन स्टंप्स तक 45 रन पर 4 विकेट गंवा दिए हैं। अक्षर पटेल और नाइट वॉचमैन जयदेव उनादकट नाबाद हैं। चौथे दिन भारतीय टीम को जीत के लिए 100 रन बनाने हैं, वहीं मेजबान टीम को 6 विकेट गिराने हैं। आइए अब जानते हैं मौसम जुड़ी कुछ खास खबरें। पिछले 24 घंटों के दौरान मध्य और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश हुई। राजस्थान, गुजरात और पश्चिमी मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान में 2 से 3 डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। पंजाब और हरियाणा के कुछ हिस्सों में कोल्ड डे की स्थिति रही। Delhi और बिहार में उत्तरी राजस्थान के एक या दो स्थानों पर, पंजाब के कई हिस्सों में बहुत घना कोहरा छाया रहा।
अगले 24 घंटों के दौरान तमिलनाडु और तटीय आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों और अरुणाचल प्रदेश के एक या दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश संभव है। पश्चिमी हिमालय पर हल्की बारिश हो सकती है। पंजाब, हरियाणा और सौराष्ट्र और कच्छ के एक या दो स्थानों पर शीतलहर की स्थिति संभव है। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पूर्वी उत्तर प्रदेश के एक या दो स्थानों पर कोल्ड डे की स्थिति संभव है। तो आज की खास खबरों का सिलसिला यहीं समाप्त होता है। अब आपके लिए एक सवाल, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। सही जवाब देने वालों को हमारी टीम द्वारा रैंडमली सेलेक्ट कर उचित इनाम दिया जाएगा। हर दिन देश और दुनिया की खास खबरों से अपडेटेड रहने के लिए आपने Shivika News Buddy को तो सब्सक्राइब कर ही दिया होगा, तो इस वीडियो को भी लाइक व शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और इस वीडियो को लाइक व शेयर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।